Hello everyone, TikLES ACADEMY OF MATHS YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में डेरिवेटिव ये यूनिट को हम आगे बढ़ाएंगे और आज हम इसका प्रॉब्लम नंबर 59 सॉल्व करेंगे। तो देखिए जो प्रॉब्लम आज हमें सॉल्व करना है वो आपके सामने है। क्वेश्चन में क्या लिखा है वो हम पढ़ेंगे। क्वेश्चन में लिखा है if y equal to log of bracket में है tan four minus three x then find d y by d x. तो चलो हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपको डेरिवेटिव के कुछ बेसिक फार्मूलेज पता होना चाहिए। वैसे ये प्रॉब्लम सॉल्व करते करते इसमें यूज होने वाले फार्मूलेज हम बीच बीच में बताया करेंगे, उससे आपको हेल्प हो जाएंगी। तो अगर आप यहाँ प्रॉपरली चेक करेंगे तो ये जो दिया है इसमें इक्वल टू के लेफ्ट साइड में y है, it means y is a function, और इक्वल टू के राइट साइड में x है, it means x is a variable. इसका मतलब हम इसको आसानी से x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर सकते हैं, तो हमें dy by dx मिल जाएगा और प्रॉब्लम कंप्लीट हो जाएगा। तो चलो हम ये सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो गिवन है वो हम यहां लिख लेंगे। गिवन क्या दिया है, that is y equal to log of bracket में है that is tan of again bracket में four minus three x bracket complete. ये देखिए इस तरह से ये दिया हुआ है। तो जैसा हमने कहा था यहाँ पे x is a variable, तो हम इसको x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर लेंगे। तो ये हम यहाँ लिख लेंगे step differentiate y with respect to x, ठीक है। तो ऐसे में हमें क्या करना है, दोनों साइड में d by D x से मल्टीप्लाई करना है। लेफ्ट हैंड साइड में d by D x से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा dy by D x, और राइट हैंड साइड में d by D x से मल्टीप्लाई करेंगे तो d by d x of log of और ब्रैकेट ये सब एज it is रहेगा tan of four minus three x, ये देखिए इस तरह से। अब लेफ्ट हैंड साइड में कुछ भी सॉल्व नहीं करना है क्योंकि देखो जो हमें फाइंड आउट करना है dy by D x वो यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में आ चुका है। जो भी सॉल्व करना है राइट साइड में ही सॉल्व करना है। तो चलो सॉल्व करेंगे। तो क्या दिख रहा है, d by d x of log. तो लॉग का डिफरेंशिएशन आपको क्या होता है पता होना चाहिए। आ, चलो फार्मूला यहां लिख के देते हैं। फार्मूला ऐसा होता है that is d by d x of log x. तो इसका डिफरेंशिएशन होता है one by x, log of x का होता है वन बाय एक्स। बाद में ये एक्स को अलग से डिफरेंशिएट करना होता है, ठीक है। तो यहां पे भी देखो ये log of, log of bracket है, लॉग ऑफ ब्रैकेट, तो लॉग, लॉग ऑफ एक्स के फॉर्म में है इसका मतलब। तो लॉग ऑफ ब्रैकेट का हो जाएगा वन बाय ब्रैकेट, क्योंकि लॉग एक्स का वन बाय एक्स होता है तो लॉग ऑफ ब्रैकेट का वन बाय ब्रैकेट। तो चलो हम ये लिख लेंगे, ये इसका differentiation that is one by bracket, one by bracket मतलब one by tan of four minus three x. लेकिन ये टेन को अलग से डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। अभी जैसा हमने कहा था कि लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन वन बाय एक्स और फिर एक्स को अलग से डिफरेंशिएट करना होता है, ठीक है। बिल्कुल उसी तरह से लॉग ऑफ ब्रैकेट का वन बाय ब्रैकेट और ये ब्रैकेट के अंदर जो टर्म्स है इसको अलग से डिफरेंशिएट करो, तो इनटू अलग से d by d x of that is bracket के अंदर जो टर्म है यानी tan of four minus three x, ये देखिए इस तरह से।
ये स्टेप समझ में आया ना, ठीक है। लॉग का हो गया वन बाय ब्रैकेट और ब्रैकेट के अंदर जो टर्म्स है उसको हम अलग से डिफरेंशिएट कर रहे हैं। तो चलो अब यहाँ पे सॉल्व करना। ये जो पहला फ्रैक्शन है ये एज इट इज रहेगा, अब इसको कुछ नहीं करना है। One by tan of four minus three x, ये आखिरी तक ये एज इट इज जाएगा। अब हमें इसको सॉल्व करना है तो देखो क्या है, d by d x of tan, तो टेन का डिफरेंशिएशन क्या होता है तो वो भी फार्मूला बता देते हैं। तो formula that is d by d x of tan x, तो ये होता है सेक स्क्वायर एक्स, ठीक है। इस तरह से tan x का हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स, लेकिन ये जो x है, x को अलग से डिफरेंशिएट करना होता है, बिल्कुल वही स्टेप हम यहाँ पे फॉलो करने वाले हैं। तो देखो ये tan ऑफ ब्रैकेट, ठीक है, tan ऑफ ब्रैकेट का हो जाएगा differentiation sec square bracket four minus three x. ये देखो हमने यहां पे कहा था tan x का सेक स्क्वायर एक्स और बाद में x को अलग से डिफरेंशिएट करना होता है, तो यहां पे tan ऑफ ब्रैकेट का हो गया सेक स्क्वायर ब्रैकेट, और अब ये ब्रैकेट को अलग से डिफरेंशिएट करो तो अब हम यहां लिख लेंगे into d by d x of ये bracket that is four minus three x. ये देखिए इस तरह से समझ में आ रहा है, इस तरह से ये डिफरेंशिएशन होना है। अब एक काम कर लेंगे, ये जो sec square four minus three x है वो यहाँ वन को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो वो ये फ्रैक्शन के न्यूमरेटर में आ जाएगा। तो ये हम यहाँ लिख लेंगे sec square four minus three x और डिनोमिनेटर में tan of four minus three x, ये एज इट इज रहेगा। और अब इनटू, अब यहाँ पे क्या है देखो d by d x of ये ब्रैकेट, क्या ब्रैकेट के अंदर क्या है फोर माइनस थ्री एक्स, तो ये तो बहुत आसान है, तो d by d x of four कर लो and d by d x of three x कर लो, ठीक है। फोर का डिफरेंशिएशन हो जाएगा जीरो, क्योंकि फोर एक कांस्टेंट टर्म है, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन हमेशा जीरो होता है, तो यहाँ पे डिफरेंशिएशन हो गया जीरो माइनस थ्री कांस्टेंट है और x का हो जाएगा वन, तो माइनस थ्री इंटू वन, इस तरह से समझ में आया। तो फाइनली डिफरेंशिएशन पूरा हो चुका है। अब चेक करो क्या इसमें कोई टर्म कैंसिल वगैरह हो सकता है क्या, तो इसमें फिलहाल कुछ भी कैंसिल वगैरह नहीं होगा, ये आपको बस थोड़ा सा सेट करना है। क्या करो, ये जो माइनस थ्री है ये माइनस थ्री यहाँ सामने लिख लो, तो ये ऐसा हो जाएगा minus three then sec square four minus three x, ये न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में tan of four minus three x, ये इस तरह से। और ये सॉल्व नहीं हो सकता, लेफ्ट हैंड साइड में लिख लो d y by d x, इसका मतलब जो डिफरेंशिएशन हमें जो फाइंड आउट करना था वो हमने फाइंड आउट कर लिए, ये हमें रिजल्ट मिला है और फाइनली प्रॉब्लम यहीं पे कंप्लीट हो गया। उम्मीद करते हैं कि ये प्रॉब्लम आपको समझ में आया होगा। ये प्रॉब्लम आपको अपनी प्रैक्टिस बुक में जरूर सॉल्व करके देख लेना चाहिए। ये था डेरिवेटिव ये यूनिट का प्रॉब्लम नंबर 59। इसके पहले जो हमने इसके 58 प्रॉब्लम्स लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.